कि ये भारत सनातनियों का था, सनातनियों का है और सनातनियों का ही रहेगा। तुम्हें रहना है तो शरणार्थी बन करके रहना होगा। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में वहां पे हरिहर मंदिर था, बाबर ने उसको मस्जिद में तब्दील कर दिया और ये बाबरनामा में उल्लिखित है। तो या तो अपने बाबरनामा को फाड़ दो।
इसने इसने मंदिर वाली बात और मस्जिद वाली बात करी, वो हमें अच्छी नहीं लगी बस।
की बात
क्या कहा है, क्या
हाँ,
मैंने छेड़ा, ये
क्या कहा?
जय इनने कहा था कि मस्जिद नहीं रहेगी मंदिर रहेगा, ये मुझे बुरा लगा, बाकी मुझे कोई बात नहीं।
कोर्ट में छिड़ा हुआ है।
था जहाँ पे मस्जिद है, अगर वहाँ पे अभिलेख पाए जाते हैं कि वहाँ पहले मंदिर था तो दोबारा मंदिर बनेगा, क्योंकि वहाँ पे जबरदस्ती जो है मंदिर को तोड़ के ये मस्जिद बनाई गई है। ये आज आप जो ये बात कह रहे हो ना कि यहाँ से भगा दोगे, तो सुनो, अगर तुम रोहिंग्या होंगे, तुम बांग्लादेशी होंगे, तो तुम्हें धक्के मार के निकालेंगे।
आज तोड़ने की तो बात छोड़िए, हिंदू इकट्ठा होकर के फूंक देना तो मस्जिद उड़ जाएगी। ये तलवार के दम पे सलवार पहनने वाले लोग कहते हैं कि जब मस्जिद था, मस्जिद है, मस्जिद रहेगी। अब डरना भी जरूरी है, क्यों कि बाबा के राज में सहयोग करना मजबूरी है।
नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ ABHISHEK KUMAR। बड़ी खबर यूपी के संभल से आई है। जी हां, शाही इमाम मस्जिद जिसकी अब श्री हरिहर मंदिर होने का दावा कर दिया गया है हिंदू पक्ष की तरफ से। बीती रात मस्जिद के अंदर सर्वे भी होता है और इस सर्वे के बाद जो है अब संभल के जो मौजूदा सांसद है jiaur rehman barq, उनकी तरफ से एक बड़ा बयान सामने आया है कि संभल में शाही इमाम मस्जिद थी, मस्जिद है और मस्जिद ही रहेगी इंशा अल्लाह। अब इसी मुद्दे पे हमारे साथ यहाँ कुछ लोग होंगे, उनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या एक एक करके जिस तरीके से कई मस्जिदों के अंदर जो है, अ, अ, इस तरीके के दावे किए जा रहे हैं कि पहले वहाँ म-, मंदिर था, उसके बाद मंदिरों को तोड़कर मस्जिद बनाया गया, क्या उसी में से एक यूपी के संभल का शाही इमाम मस्जिद भी है? इसी मुद्दे पे बात करेंगे। हमारे साथ प्रेमनाथ जी है। सर, कैसे देखते हैं सबसे पहले संभल के इस मुद्दे को?
पहले तो सांसद जियाउल रहमान के टिप्पणी के बारे में, टिप्पणी के अगेंस्ट में ज़रा दो लाइन कहना कहना चाहता हूँ। उन्होंने कहा था मस्जिद है, मस्जिद है, मस्जिद थी, मस्जिद है, मस्जिद रहेगी। तो जरा मैं ये कह देना चाहता हूँ कि ये भारत सनातनियों का था, सनातनियों का है और सनातनियों का ही रहेगा। तुम्हें रहना है तो शरणार्थी बन करके रहना होगा।
नहीं, वो तो कह रहे जबरन हमारे मस्जिदों को तोड़ा जा रहा है, हमारे मस्जिद खतरे में है।
जबरन जब तुम्हारे बाबर ने तोड़ दिया था पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में, पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में वहां पे हरिहर मंदिर था, बाबर ने उसको मस्जिद में तब्दील कर दिया और ये बाबरनामा में उल्लिखित है। तो या तो अपने बाबरनामा को फाड़ दो, क्यों रखे हो बाबरनामा?
और देखिए ऐसा है कि अभी तो यह झांकी है, आगे होना भी बहुत कुछ बाकी है।
बीती रात देखा जाता है जब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की तरफ से ऑर्डर मिलता है सर्वे करने का, आधे घंटे के भीतर जो है दल बल के साथ खुद जो वकील साहब है जैन साहब पहुंच जाते हैं वहां सर्वे के लिए। आखिर मतलब इतनी जल्दबाजी क्यों?
अच्छा ये बताइए, एक तरफ तो ये लोग कहते विपक्ष के लोग कि ये देश संविधान से चलेगा, संविधान का सम्मान होना चाहिए। तो ये बताइए, इसी संविधान के तहत कोर्ट ने कमेटी गठित करी और कमेटी गठित करी और जो है अगला डेट उनतीस तारीख को दे दिया। तो जो कुछ हो रहा है कोर्ट के तहत हो रहा है ना, संविधान के तहत हो रहा है। तो इसमें फिर जो है ये क्या कहते हैं कि ये इसमें वाद विवाद का कोई मतलब नहीं है। और ये बताइए कि वो बात अलग है, सबका अपना अपना पक्ष रखने का अधिकार है। जियाउल हक कह रहे हैं कि भाई मस्जिद थी, मस्जिद है, मस्जिद रहेगा, तो वो उनका पक्ष है। लेकिन ये बताइए, ये हमारा पक्ष है भाई, हम सनातनी हैं, हमारा देश भारत देश का भारतवर्ष रहा है। यहाँ पे जो है क्या कहते हैं कि वो कितनी बार भगवान ने जो है वो अवतार लिया और पूरे विश्व में भारत फेमस है, हैं? और इसी भारत से जाकर के स्वामी विवेकानंद ने अमेरिका में हिंदुत्व का परचम लहराया। ये कौन नहीं जानता है? कितने बड़े बड़े ऋषि मुनि तपस्वी रहे जो क्या कहते हैं, इस कलयुग की बात कर रहा हूं मैं, द्वापर त्रेता की बात नहीं कर रहा हूं, जिनका पूरा पूरा विश्व सम्मान करता है। तो कहने का मतलब यह है कि भाई हम कोर्ट के खिलाफ कभी नहीं जा सकते, लेकिन क्या अभिव्यक्ति की आजादी छीन लेगा कोर्ट हमारा? हम जो बात कहना चाहते हैं कोई छीन लेगा? अभी चाचा ने कहा ये हमको तमीज सिखा रहे हैं, मैंने पूछा इतिहास, आप बताइए, प्रूफ कर दीजिए, बाबरनामा में लिखा कि नहीं लिखा है?
सहमत नहीं है, एक बार इनका भी पक्ष जान लेते हैं जी, किस बात से आप सहमत नहीं है बताइए,
हमारा हमारा अधिकार छीन लेगा कोर्ट, कोर्ट छीन लेगा अधिकार, या रहने वाला कोई भी इंसान जो हिंदुस्तान में रहता है हमारे अधिकार।
किसी का
कौन सी बात आपको नहीं अच्छी लगी है?
बताइए, कौन सी बात बुरी लगी?
इसने इसने मंदिर वाली बात और मस्जिद वाली बात करी, वो हमें अच्छी नहीं लगी बस।
मंदिर मस्जिद की बात
क्या है? क्या
हाँ
मैंने छेड़ा, ये
क्या
जय इनने कहा था कि मस्जिद नहीं रहेगी मंदिर रहेगा, ये मुझे बुरा लगा, बाकी मुझे कोई बात नहीं।
कोर्ट में छेड़ा हुआ है।
आ, हाँ।
मेरा ये मानना है, एक बात जरा बता दूं, बड़े बड़े होशो हवास में बोलता हूं मैं और मर्यादा के तहत बोलता हूं, थोड़ा चुप रहिए।
झूठ मर्यादा में नहीं बोल
उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत पाकिस्तान का बंटवारा धर्म के आधार पे, पहला शर्त क्या था? धर्म के आधार पे। पाकिस्तान इस्लामिक देश बनेगा, मुसलमान वहां रहेंगे, हिंदू यहां रहेंगे। फिर दूसरा जो बयान आया कि जो मुसलमान यहां रहना चाहते हैं रह सकते हैं, यही था ना। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में जब बंटवारा हुआ तब भी हम बहुसंख्यक थे, हिंदू बहुसंख्यक था। और आज पहले चुप रहिए चाचा, पहले चुप रहिए, सुनेंगे
निकाल दोगे क्या आप? अरे निकाल दोगे क्या? पहले मैं सुनता हूँ, मैं मैं सुनता हूँ क्या
एक लाइन जरा बोल दूं बीच में। राम जी ने अश्वमेध यज्ञ के लिए घोड़ा छोड़ा था, यहां विपक्ष ने गधे छोड़ दिए हैं।
इनको पोंपो करना है।
नहीं, आम, आम जनता, आम जनता है, इनके भी हक है।
तथ्य तर्क कंक्लूजन नहीं, आम जनता तो हक है हक है, राइट सबका है।
नहीं, इनको इनको राइट मिला है बोलने का।
मेरा ये कहना है, खंडन कीजिए खंडन कीजिए ना। जब मैं कह रहा हूं कि बाबरनामा में उल्लिखित है तो इसका खंडन कीजिए, नहीं है, खंडन कीजिए ना। इतिहास में जो लिखा हुआ है, आप बोलिए इतिहास आप गलत पढ़ रहे हो, बात मैं वहां पे बोल रहा हूं। और दूसरी बात मैं वही कहना चाहता था, यदि हमारे अंदर भाईचारा नहीं होता तो उन्नीस सौ सैंतालीस में भी हम बहुसंख्यक थे और आज भी बहुसंख्यक हैं। आज यदि अपने पे नहीं, आज यदि अपने पे आ जाए, पहले मेरी नहीं, पहले पहले तीस सेकंड, पहले तीस सेकंड मेरी बात पूरी होने
क्या बाबरनामा में ये लिखा है sambhal का शाही जामा मस्जिद हरिहर मंदिर है,
एक मिनट एक मिनट, देखिए जहाँ पर ये आ, मंदिर था, जहाँ पे ये मस्जिद है, अगर वहाँ पे अभिलेख पाए जाते हैं कि वहाँ पहले मंदिर था तो दोबारा मंदिर बनेगा, क्योंकि वहाँ पे जबरदस्ती जो है मंदिर को तोड़ के ये मस्जिद बनाई गई है।
दीजिए।
सीधी सी बात है, क्योंकि हमने ऐसे देखा है, बहुत सारे इतिहास हमने पढ़े हैं। यहाँ पे देख लीजिए, फॉर एग्जाम्पल ये ज्ञानवापी देख लीजिए, वहाँ पर तो मस्जिद के उसमें जो है त्रिशूल बना हुआ है, तो कभी शंख बना हुआ है।
लेकिन वहां के मौजूदा सांसद का बड़ा बयान आ जाता है और आग में घी का काम करता है, मस्जिद था, मस्जिद है, मस्जिद रहेगी इंशाअल्लाह।
तो मैं भी कह रहा हूँ ना कि वहां पे पहले जो मंदिर था वो अब से दोबारा से वहां पे तोड़ ताड़ के दोबारा से मंदिर बनेगा, मंदिर बनेगा, मंदिर बनेगा। कोई रोकने वाला रोक के दिखाए, बिल्कुल बनेगा। और दूसरी बात, ये आज आप जो ये बात कह रहे हो ना कि यहाँ से भगा दोगे, तो सुनो, अगर तुम रोहिंग्या होंगे, तुम बांग्लादेशी होंगे, तो तुम्हें धक्के मार के निकालेंगे। और दूसरी बात, दूसरी बात सुन, चुप, मुंह बंद कर,
एनएमएफ के चैनल पे नहीं,
बदतमीजी नहीं, दारू पी रखा है, मुझे पता है केजरीवाल के दो पैक लगा रखे हैं। सुन मेरी बात को, ऐसे अगर लोग, ऐसे अगर हमारे देश में पाए जाते हैं जो पाकिस्तान के नारे लगाते हैं और जो झंडा लहराते हैं, अगर वो देशद्रोही पाए गए तो धक्के मार के निकाला जाएगा। दूसरी बात, वहां पर मंदिर था तो मंदिर दोबारा बनेगा, और जितने भी हमारे देश में मंदिर थे पहले, उस पर अगर मस्जिद बनाई गई है तो वहां पर दोबारा मंदिर बनाया जाएगा, क्योंकि ये जो है बाबा का टाइम नहीं है, ये औरंगजेब का टाइम नहीं है, ये जो है हमारे हिंदुओं का समय है, ये हमारे जो है मोदी सरकार का समय है, और ये योगी का राज्य है, तो ये बनेगा ही बनेगा, आप चाहे कितना भी रोक लगा लो।
मंदिर बनकर रहेगा।
मैं जरा मेरी बात अधूरी रह गई, बड़े होशो हवास में बोल रहा हूँ। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब बंटवारा हुआ तब भी हिंदू बहुसंख्यक था और आज भी हिंदू बहुसंख्यक है। आज तोड़ने की तो बात छोड़िए, हिंदू इकट्ठा होकर के फूक दे ना तो मस्जिद उड़ जाएगी, समझ रहे हैं? लेकिन नहीं नहीं तो अरे तो वही आने दीजिए ना, मुझे थोड़ा अपनी बात कहने दीजिए।
कोर्ट कानून से चलेंगे ना,
ये बताइए, राम जन्मभूमि मंदिर का जो आंदोलन पाँच सौ साल चला, हम बहुसंख्यक थे थे। एक बात कह रहा हूं, हम चाहते तो हम चाहते अराजकता फैला करके ले लेते, नहीं ले लेते, हम बहुसंख्यक थे ना। लेकिन नहीं, हमने संविधान का सम्मान किया, संविधान के तहत हमको मिला है।
तब भी लगे काला दिन मनाते हैं, विध्वंस हो गया, बाबरी विध्वंस, काला दिन वो लोग मनाते हैं।
क्या विध्वंस होगा?
वहां पर राम मंदिर था, इतिहास जाके आप देख लो, वहां राम मंदिर था।
चला ना।
वहां पर राम मंदिर बनने में प्रॉब्लम क्या है? जो लोग कहते हैं भाईचारा निभाना चाहते हो तो भाईचारा निभाओ ना, हमारा मंदिर था हमने बना लिया और तुम्हें पांच एकड़ जमीन दे रखी है, जाइए बना लीजिए अपना वो, है ना। और दूसरी बात, जितने लोग कह रहे हैं ना कि हम संविधान के तहत काम कर रहे हैं, अगर संविधान के तहत काम कर रहे होते ना तो ये बात नहीं बोलते कि खून की नदियां बह जाएगी। बताइए, एक मच्छर मारा नहीं मारा, क्योंकि हम लोग जो है ना बहुसंख्यक हैं, है ना? फिर भी हम हम अहिंसा हिंसा नहीं कर रहे हैं।
अयोध्या ही रिपीट संभल में भी होगा, मथुरा में होगा।
मैं वही कहा ना, ये राम की धरती, कृष्ण की धरती, स्वामी विवेकानंद की धरती, क्या कहते हैं, शंकर की धरती, ब्रह्मा की धरती, सारी सबकी धरती है। तो ये सनातनियों की धरती है। और ये मैं आपको बताऊं, कोई धर्म नहीं है, एक ही धर्म है सनातन। सारे इसी से निकले हैं। ये पंथ और मजहबी हैं। ये तलवार के दम पे सलवार पहनने वाले लोग कहते हैं कि जब मस्जिद था, मस्जिद है, मस्जिद रहेगी। आप बताइए, एक तरफ कहते
सांसद है, सांसद है, सोच समझ के बोलिएगा, आपकी वीडियो देख भी रहे होंगे।
एकदम एकदम मैं वही कह रहा हूं, मैं वही कह रहा हूं। ये बताइए, उनके अलावा जब तुम बोलोगे तो तुम्हारे, जब कोई जवाब, कोई बयान दोगे तो फिर बयान के बाद बयान देगा आदमी। और ये बताइए, किसी भाजपा सांसद का बताइए, कोई इस तरीके से बोला हो, कोर्ट का सम्मान कर रहा है ना, कोर्ट ने जब कमेटी गठित कर दी तो कोर्ट के ऊपर छोड़ दीजिए। ये कहने की क्या जरूरत है, भड़काने की लोगों को क्या जरूरत है? तो मैं वही कह रहा हूं कि ये जब आप बोलोगे, आप कहोगे मस्जिद थी, मस्जिद है, मस्जिद रहेगी, तो मेरा तो सच्चाई है ना, तो मैं तो कहूंगा कि भारत सनातनियों का था, सनातनियों का है और रहेगा। आप बताइए, इतिहास उठा करके देख लीजिए।
क्या सांसद महोदय भैया? हाँ,
मैं वही कह रहा हूं और मैं वही बोल रहा हूं। एक तरफ तुम कहते हो कि हम तुम्हारे भाई हैं, हम भी मानते हैं, तभी भाईजान बोलते हैं, लेकिन एक तरफ कहते हो कि हमको भाई समझो और हमारी माँ को तुम माँ नहीं समझते हो, गऊ को हम माता मानते हैं। एक मिनट में नहीं,
कह तो रहे हैं हमने सहयोग किया है, कल रात जो सर्वे हुआ है हमने सहयोग किया है सर्वे में।
अरे भाई डरना जरूरी है, डरना भी, पहले सुन तो लीजिए, अब डरना भी जरूरी है।
डर है,
क्यों कि बाबा के राज में सहयोग करना मजबूरी है।
सहयोग करना मजबूरी है बाबा के राज में,
एक चीज बिल्कुल बिल्कुल सहयोग तो करना पड़ेगा। एक चीज मैं बोलना चाहता हूँ, ये जो किसकी बाबा की, देखिए भैया वहां पर तो क्या है कि आप कानून के हिसाब से काम कीजिए, आप कोई हरकतें मत कीजिए, हिंसा मत कीजिए।
नहीं करेंगे तो क्या करेंगे बाबा?
हिंसा करेंगे तो घर तोड़ा जाएगा या अगले चौराहे पर ठोक दिए जाओगे अगर गलत काम करोगे। पहली बात तो यूपी में बहुत ज्यादा रेप वगैरह बढ़ गया था, गुंडागर्दी, जमीन हथियाना, ये सब, लेकिन अब बंद हो गया क्योंकि वहां पर जो है जितने हमारे अखिलेश यादव थे ना, उन्होंने गुंडों को पाल रखा था, ठीक है ना, जैसे मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद और विकास।
पीछे मत जाइए, उस
सुनिए, मैं सीधी सी बात बोल रहा चाहता हूँ कि अगर योगी राज में रहना तो फिर तमीज से रहिए। दूसरी बात, ये जो मंदिर मस्जिद का चल रहा है ना, वहां पर यह बोला गया कि पहले मस्जिद था, मंदिर था पहले, अब मस्जिद बने, मस्जिद बना हुआ है। अगर अभिलेख पाया गया तो मस्जिद मंदिर दोबारा बनेगा। दूसरी बात, एक मौलाना साहब हैं, उन्होंने बोला है, सुनिए मेरी बात, मौलाना साहब ने बोला है कि ये जो आपका बद्रीनाथ है वो बकरुद्दीन शाह है, आप उसे दे दीजिए वरना मुस्लिम जो है वहां पर चढ़ाई करेंगे और उसे घेराव करेंगे। आप बताइए, आप, मैं कहता हूं कि आप प्रूफ कर दीजिए, मैं हम आपको दे देंगे।
नहीं, ये तो बहुत विवादित बयान था उनका।
अगर हमने कर दिया था ना, तो हम भी यही कहते हैं कि भैया अगर जहां पर हमारा ये मस्जिद है, मंदिर है, वहां पर अगर हमने साबित कर दिया तो हमें दे दीजिए।
आप अगर साबित कर सकते हो तो आप ले लीजिए, अगर नहीं साबित कर पाए और ये घेराव की बात कर रहे हो तो याद रखना संविधान से देश चलता है, इतने फट्टे पड़ेंगे पिछवाड़े पे शायद आप गिन नहीं पाओगे। और दूसरी बात, जो आप ये वहां पर जो है घेराव करने की बात कर रहे हो, मुझे लगता है कि आपने जो है महाभारत नहीं पढ़ी होगी। महाभारत नहीं पढ़ी तो एक बार दो चार चैप्टर पढ़ लीजिए, इतना बुरा हाल हो जाएगा जिसका कोई जवाब नहीं। अगर अगर बद्रीनाथ की तरफ किसी ने आंख उठाया तो, क्योंकि अभी भी कुरुक्षेत्र की मिट्टी लाल है, ध्यान रखना इसी को। हमारे मंदिर के बारे में आप मत बोलिए, तुम्हारे मस्जिद के बारे में हम नहीं बोलेंगे, भाईचारा ऐसे ही बनी रहेगा, बात खत्म।
मस्जिद के बारे में नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर वहाँ कुछ अवशेष पाए जाते हैं फिर क्या होगा?
भाई क्यों हम अपने भाई हम आइए बताइए, एक समय भारत सोने की चिड़िया कहा जाता था, लेकिन जो है बाहर से मुगल आए, आक्रमण किए, राज किए, और जो है जनेऊ का पहाड़ लग गया राजस्थान में, और कहाँ कहाँ ब्राह्मणों ने अपना धर्म, अपना आस्था, अपना सब बचाने के लिए अपनी कुर्बानी दे दी हम हिंदुओं ने। और जो लोग जो लोग जो है क्या कहते हैं कि तलवार के दम पे सलवार पहन ली, अपने आप को वीर बोलते हैं, वो कहते हैं पंद्रह मिनट के लिए हटा दो। अरे वीर तो हम हैं जो सारी यातनाएं सह करके अपने धर्म और अपने आस्था के साथ खिलवाड़ होने नहीं दिया। क्या कहते हैं, जब नालंदा यूनिवर्सिटी जलाई गई तो कोई पैसा रुपया लेकर के नहीं भागा, ब्राह्मण जो है वो विद्वान वेद लेकर के भागे, सारे को किताब और जा करके जंगलों में रह करके कंठस्थ किए। हम लोगों ने क्या कहते हैं वीरता दिखाई है। और तुम कहते हो पंद्रह मिनट घटा लो, हम तो कहते हैं भारत सरकार से पंद्रह मिनट नहीं एक घंटे दे दे, और आ जाए जिस मैदान में आना होगा पता चल जाएगा किसके बाजुओं में कितना जोर है। देखिए हम हिंदू हैं, हम पहले छेड़ते नहीं है किसी को, और कोई आ जाए ना छेड़ दे तो छोड़ते नहीं है। और वो जमाना लद गया, अब ये हिंदुओं की सदी है, हिंदुओं की सदी है। हिंदुत्व का सम्मान करके यदि रहना है तो रहिए, और नहीं तो क्या कहते हैं संविधान के तहत आपका न्याय हो जाएगा, आप, आप संविधान के तहत आपका हिसाब हो जाएगा। एक लाइन जरा कह देना चाहता हूं कि अब जाग गया, अब जाग गया हर बच्चा युवा भी, अब जाग गया हर बच्चा युवा बूढ़ा हिंदू है, क्योंकि भारत पूरे विश्व के सनातनियों का केंद्र बिंदु है। भारत पूरे विश्व के सनातनियों का केंद्र बिंदु है। इसलिए चिंदी चोरी छोड़ अपनी रोजी रोटी में लग जाओ, इसलिए चिंदी चोरी छोड़ अपनी रोजी रोटी में लग जाओ, नहीं तो हम हिंदुओं को झेल नहीं पाओगे और अपने ही हाथों अपने ही घर में भगवा झंडा लहराओगे, भगवा झंडा लहराओगे।
तो आपने सुना यहाँ दिल्ली के चांदनी चौक से लोगों ने क्या कुछ कहा है यूपी के संभल के शाही जामा मस्जिद मस्जिद को लेकर। फिलहाल NMF News के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।